ये चुनाव आपको कहां जाता हुआ दिख रहा है?
भारतीय जनता पार्टी हैट्रिक करेगी, करेगी और करेगी।
विपक्ष कह रहा है कि चार सौ पार की पहले मोदी जी बात कर रहे थे, अब नहीं कर रहे हैं।
मैं देख रहा हूं कि ये आंधी है, आंधी। वो नेता नहीं तय कर पा रहे हैं, वो एजेंडा तय नहीं कर पा रहे हैं।
एक आपका बयान था कि congress अगर आई सत्ता के अंदर तो ये राम मंदिर का फैसला पलट देगी, ये क्या आप...
ये मेरा बयान नहीं है, ये बयान है congress के विश्वस्त सलाहकार का, और उन्होंने निर्णय करके लिया है कि हम रामलला को फिर से एक बार टेंट में भेज के ही रहेंगे।
लालू जी ने मुस्लिम आरक्षण की बात कही है, उन्होंने बोला कि मुस्लिम का आरक्षण होना चाहिए। जी,
उन्होंने आरक्षण होना चाहिए इतना ही कहा नहीं, ऐसा नहीं, उन्होंने ये कहा है पूरा का पूरा।
इस चुनाव में लगातार आपको अपशब्द कहे जा रहे हैं, औरंगजेब कहा गया महाराष्ट्र के एक नेता ने, आपको बुरा लगता है, यू आपको गुस्सा आता है?
कि जितनी गंध उछालेंगे, जितना कीचड़ उछालेंगे,
जी।
कमल उतना ही ज्यादा खिलेगा।
आज हमारे साथ एक बेहद खास मेहमान मौजूद हैं और ये खास मेहमान भारतीय इलेक्शन यानी जो इस समय इलेक्शन सीजन है उस पे सबसे बड़ा एजेंडा है। इस मेगा एक्सक्लूसिव इंटरेक्शन में मेरे साथ मौजूद हैं देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। मेरे साथ इस चुनावी सीजन का सबसे बड़ा, जिसे कहते हैं सबसे बड़े मेहमान है, यानी एक मेगा एक्सक्लूसिव इंटरव्यू देने के लिए हमारे साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस समय मौजूद हैं। मोदी जी, आपका अभिनंदन है न्यूज़ अठारह पे, नमस्कार।
नमस्कार भैया, आपके सभी दर्शकों को भी हमारा नमस्कार।
ये चुनाव आपको कहां जाता हुआ दिख रहा है?
उससे मैं साफ देख रहा हूं कि congress पार्टी कहो या उसके साथी कहो, सबके सब एक प्रकार से दिशाहीन नजर आते हैं।
जी।
आप देखिए, आपको कहीं पर भी india alliance नजर नहीं आएगा। वो नेता नहीं तय कर पा रहे हैं, वो एजेंडा तय नहीं कर पा रहे हैं। उनको लगता है कि मोदी का घोर विरोध, मोदी को गाली गलौच, उसी से उनका काम चल जाएगा और वो उसी के आधार पर चुनाव जीतना चाहते हैं।
जी। जी
देश इतना बड़ा देश, आज खास करके जो नौजवान मतदाता है वो ये हमेशा सोचता है कि भाई आखिरकार इतने बड़ा देश, इतनी विविधताएं, ऐसा कौन नेता है जिसको संभाल पाएगा।
जी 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 जी
नाम बताओ। india alliance के लोग नाम नहीं बता पा रहे हैं और वो कहते हैं बाद में, फिर इतना भी कहते हैं कि भाई अभी एक मैंने कहीं अखबार में पढ़ा, वो एक ऐसी फॉर्मूला ला रहे हैं जिस फॉर्मूला में पांच साल में पांच प्रधानमंत्री, हर वर्ष एक प्रधानमंत्री।
जी
अगर हर वर्ष एक प्रधानमंत्री वो लाएंगे तो आप मुझे बताइए कि देश का क्या होगा।
जी
आपको गांव के लोग बड़ी मजेदार कथा सुनाते हैं कि एक बार दस किसान इकट्ठे हुए और उन्होंने सोचा कि भाई कुछ पानी के बिना क्या होगा, तो मिलकर के उन्होंने जो पानी की जांच करने वाले लोग हैं तो उनको बुलाया।
जी जी
तो उसका भाई पानी तो निकल सकता है, अगर सौ मीटर ट्यूबवेल कर देंगे तो पानी आपको निकलेगा और पानी मिलेगा। तो फिर दसों किसानों ने कहा ऐसा करो भाई दस मीटर मेरे यहाँ गड्ढा करो, दूसरे ने कहा दस मीटर मेरे यहाँ करो, तीसरे ने दसों ने कहा दस दस मीटर कर लो सौ मीटर हो जाएगा, क्या पानी निकलेगा क्या?
जी जी।
तो पांच साल में पांच प्रधानमंत्री इतने बड़े देश को वो समझ भी नहीं पाएंगे।
लेकिन विपक्ष कह रहा है कि चार सौ पार की पहले मोदी जी बात कर रहे थे, अब नहीं कर रहे हैं।
मैं कल भी बोला हूं जी, अब वो ठीक है कि उनकी चिंता ये है आगे congress का एजेंडा क्या है, चार सौ पार कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे।
जी
उनका ये एजेंडा नहीं है कि वो कितनी सीटें जीतेंगे और कैसे जीतेंगे। मैंने करीब करीब हिंदुस्तान के एक तीन चार राज्य बाकी है, सभी राज्यों का भ्रमण किया है और सभी राज्यों के भ्रमण से मैं देख रहा हूं कि आंधी है, आंधी,
बड़ी आंधी दो हज़ार उन्नीस से बड़ी वाली आंधी।
और चार सौ चार सौ पार बहुत आराम से देश की जनता करने वाली है। विपक्ष उन्नीस से चौबीस में विपक्ष के नाते भी विफल गया है। जो लोग विपक्ष के नाते भी विफल गए हो उनको इतना बड़े देश का कारोबार कौन देगा भाई?
जी। लेकिन एक सवाल मन में आता है कि bjp ने दो हज़ार उन्नीस के अंदर तीन सौ तीन सीटें अपने दम पर पाई। हिंदी भाषी राज्यों में एक तरह से बहुत बड़ी सीटें भारतीय जनता पार्टी को मिली, लेकिन इस बार क्या वो रिपीट हो पाएगा? और
आप देखिए, भारतीय जनता पार्टी जो आप इतनी पुरानी सोच के साथ बैठे हुए हो, गोवा
जी जी
ये क्या हिंदी भाषी है क्या? गुजरात हिंदी भाषी है क्या? महाराष्ट्र हिंदी भाषी है क्या? असम हिंदी भाषी है क्या? बंगाल हिंदी भाषी है क्या? कर्नाटका हिंदी भाषी है क्या? आज भारतीय जनता पार्टी पूरे देश में है और पूरे देश में मैं कह रहा हूं भारतीय जनता पार्टी हैट्रिक करेगी, करेगी और करेगी।
आ, जी।
और ये ये मोदी कहता है इसलिए करेगी ऐसा नहीं, देश के एक सौ चालीस करोड़ देशवासियों ने तय तय कर लिया है, इसलिए चार सौ पार होना है। और भारतीय जनता पार्टी भी अपने सारे रिकॉर्ड तोड़ेगी और nda भी अपने सारे रिकॉर्ड तोड़ेगी।
तेल तेलुगु स्टेट्स में आपको क्या लगता है? आंध्रा में, आंध्रा में, तेलंगाना
आंध्र आंध्र एंड तेलंगाना इस चुनाव में साउथ सबसे बड़ा सरप्राइज देगा।
जी,
केरल, तमिलनाडु, पुडुचेरी, कर्नाटका, आंध्र, तेलंगाना, सभी में सभी में सभी में ऐतिहासिक परिवर्तन आपको नजर आएगा और बहुत बड़ी सिद्धि भारतीय जनता पार्टी और nda के पक्ष में रहेगी, ये बिल्कुल साफ नजर आता है।
विपक्ष को भी साउथ से, विपक्ष को भी साउथ से उम्मीद है बहुत ज्यादा। जी जी
और मैं मानता हूं कि तेलंगाना क्लीन स्वीप करेगा।
जी
जिन राज्यों में राज्यों के चुनाव है वहां भी जहां भारतीय जनता पार्टी है वो रिपीट करेगी, जहां nda है वो नई सरकार बनेगी। और इसलिए इन सभी राज्यों में सरकार बनना तय है।
जी।
आंध्र तेलंगाना में भी क्लीन स्वीप होने वाला है।
एक मैं पूरे देश घूम रहा हूं चुनाव के चुनाव के लिए। एक चीज मैंने देखी इस चुनाव में नैरेटिव बार बार बदले। पहले नैरेटिव आया रिजर्वेशन का, फिर आया नैरेटिव कि bjp के लीडर्स के फेक वीडियो चलाए गए। नैरेटिव बार बार बदल रहे हैं, कैसे देखते हैं आप इसको?
इसको आप नैरेटिव नहीं कह सकते हैं। चुनाव का नैरेटिव एक ही है और वो है फिर से एक बार मोदी सरकार।
जी, मोदी फैक्टर है इस चुनाव का,
चुनाव का चुनाव का नैरेटिव एक ही है, अब की बार चार सौ पार। नैरेटिव वही है, लेकिन जो लोग हताश हैं, निराश हैं, जो मुद्दों की तलाश में हैं, उनके लिए बार बार वो खोज रहे हैं कैसे टिके, कैसे लोगों के बीच में रहे, इसलिए उनको ये खेल करना पड़ रहा है।
लेकिन एक नैरेटिव पूरे देश। जी जी जी
लेकिन वो नीचे तक लोगों को बात पहुंचा नहीं पा रहे हैं।
लेकिन उत्तर से दक्षिण तक, पूरब से पश्चिम तक एक नैरेटिव है मोदी जी, और ये हमारा एनालिसिस है, वो है नरेंद्र मोदी। मोदी एक नैरेटिव है। इस पर आप क्या कहना चाहते हैं? आप पर बहुत बड़ा एक प्रेशर है कि आप अपनी तीसरी टर्म में वापस आए।
मेरे पर कोई प्रेशर नहीं है।
जी
देश की जनता का प्यार, यही मेरी बहुत बड़ी शक्ति है, देश की जनता के आशीर्वाद यही बहुत बड़ी पूंजी है।
जी
और इसलिए प्रेशर मैं देख रहा हूं कि india alliance में है, क्योंकि उनके india alliance बन ही नहीं पा रहा है। अब बनते ही बनते देखिए केरल में जाके, लेफ्ट उनका सबसे बड़ा साथी, केरल में जाकर के ही उन्होंने उन पर छुरा भोंक दिया, खुद चुनाव लड़ गए।
जी जी जी
और मैंने पूरे चुनाव में सबसे तीखी आलोचना, सबसे तीखी भाषा अगर मैंने कहीं सुनी है तो वो मैंने
जी वायनाड की सीट पे सुनिए।
वायनाड में सुनी है, केरल में सुनी है, जहां congress की इतनी भद्दी तरीके से आलोचना हुई और congress ने अपने india alliance के साथी के खिलाफ इतनी भद्दी भाषा में बोला है।
एक आपका बयान था कि congress अगर आई सत्ता के अंदर तो ये राम मंदिर का फैसला पलट देगी, ये क्या आप,
ये मेरा बयान नहीं है,
आपने बोला इस पे?
ये मेरा बयान नहीं, मेहरबानी करके मेरे मुंह में बयान मत डालिए। ये बयान है congress के विश्वस्त सलाहकार का, जो congress के यानी तीस साल तक और टॉप परिवार के सलाहकार रहे हैं। उन्होंने कहा है कि ये तय है और उन्होंने निर्णय करके लिया है कि हम रामलला को फिर से एक बार टेंट में भेज के ही रहेंगे।
सुपर कमीशन बनाने की बात थी।
रा, हाँ, यानी रामलला को फिर से टेंट में भेज करके ही रहेंगे, ये उनके सलाहकार ने कहा है। भाई, ये congress वालों ने निर्णय किया है और देश को पूरा भरोसा है कि इस प्रकार की करने की इनकी आदतें हैं। वोट बैंक की राजनीति के लिए कुछ भी करना इनकी आदत है।
जी। एक एक सवाल और, हम बिहार की धरती पे है, आर जे डी यानी लालू जी की पार्टी और congress का अलायंस है, india alliance देखने को मिल रहा है। लालू जी ने मुस्लिम आरक्षण की बात कही है, उन्होंने बोला कि मुस्लिम का आरक्षण होना चाहिए, क्या देखते हैं आप इसका?
उन्होंने साफ, उन्होंने आरक्षण होना चाहिए इतना ही कहा नहीं, ऐसा नहीं, उन्होंने ये कहा है पूरा का पूरा, मतलब S C S T O B C उनको जो आरक्षण है वो अब मुसलमानों को देना चाहिए।
सिर्फ जी जी
और संविधान सभा ने गंभीर चर्चा करके तय किया था कि इस देश में धर्म के आधार पर आरक्षण नहीं होना चाहिए। बाबा साहब अम्बेडकर के भी विचार बहुत स्पष्ट रहे हैं कि धर्म के आधार पर आरक्षण नहीं होना चाहिए। पंडित नेहरू भी इसी विचार के थे, लेकिन उसके बावजूद भी राजनीति और सत्ता की भूख ने इनको इतना नीचे गिरा दिया है कि वो देश को फिर से एक बार धर्म के आधार पर बांटने के रास्ते खोज रहे हैं, बांटने के तरीके खोज रहे हैं और उसमें धर्म के आधार पर आरक्षण है।
जी। पाकिस्तान का मुद्दा एक बार फिर चुनाव के अंदर आ गया है। तेलंगाना के सी एम है रेवंत रेड्डी, उन्होंने सर्जिकल स्ट्राइक हुआ था नहीं हुआ था वो पूछ रहे हैं।
congress पार्टी एक ऐसी पार्टी है जिसको देश की सेना के प्रति नफरत का भाव पड़ा हुआ है और इसलिए देश के सेना नायक को उन्होंने एक बार गली का गुंडा कहा था।
जी।
जिनकी भारत की सेना के प्रति ये भाव होंगे, उनसे आप कैसे अपेक्षा कर सकते हो? पाकिस्तान भी सर्जिकल स्ट्राइक नहीं हुई ऐसा कहता नहीं है, पाकिस्तान भी नहीं कहता है, लेकिन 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 congress पाकिस्तान में सदन में उनके नेताओं ने भाषण किया है कि भाई ये जिस प्रकार से सर्जिकल स्ट्राइक करके जाते हैं, एयर स्ट्राइक करके जाते हैं और हम हाथ से हाथ जोड़ करके बैठे रहते हैं, ये उनके भाषण है वहां के।
हाल ही में पाकिस्तान ने तो rahul gandhi की तारीफ करी दी थी, पाकिस्तान के एक नेता ने। जी जी जी
अगर हमारी बात नहीं माननी है, हमारी देश की सेना की बात नहीं माननी है, तो वो अपने मित्र पाकिस्तान के लोगों की बात तो सुन ले, हम उनको तो मान ले।
जी। इस चुनाव में लगातार आपको अपशब्द कहे जा रहे हैं। औरंगजेब कहा गया महाराष्ट्र के एक नेता ने, एक और विपक्षी नेता ने आपको तुगलक कहा, फिर उसके बाद तानाशाह कहा। क्या आपको बुरा लगता है? यू आपको गुस्सा आता है इस पे?
भाई देखिए, हम तो कामदार है, बेनामदार है, और हम कामदार लोग जन्म से ही गालियां सुन सुन करके बड़े हुए हैं, लोगों के लाते खाते खाते बड़े हुए हैं, और इसलिए इन चीजों को हम मन पर लेते नहीं है।
जी जी।
हम एक प्रकार से गाली प्रूफ बन गए हैं। और मैं तो कहता हूँ, लोग मुझे कभी कभी पूछते हैं मोदी जी आपकी इतनी बड़ी एनर्जी का रहस्य क्या है, तो मैं कभी मजाक में कहता हूँ कि मैं डेली दो किलो गाली खाता हूँ और उसी से मुझे ऊर्जा मिलती है।
तो गुस्सा आता है कभी कभार मोदी जी? जी
देखिए, मेरी एक बहुत पुरानी कविता है, मुझे अभी याद तो नहीं है, लेकिन उस कविता का भाव ये था कि मुझे जो पत्थर फेंकते हैं, मैं उन्हीं पत्थरों से पक्षी बना देता हूं और मैं उसी से ऊपर चढ़ जाता हूं।
जी जी
और दूसरा मैं कहता हूं कि जितनी गंध उछालेंगे, जितना कीचड़ उछालेंगे,
जी।
कमल उतना ही ज्यादा खिलेगा।
एक सवाल आखिरी ये है कि माताओं और बहनों का आपसे एक विशेष लगाव है। कल हम बंगाल का वीडियो देख रहे थे, उस बंगाल के वीडियो के अंदर महिलाएं, मतलब उनके आंखों में आंसू आ रहे हैं। एक इमोशनल कनेक्ट जो है, इसको प्रधानमंत्री जी आप किस तरह से देखते हैं, क्योंकि ये एक बहुत बड़ा इमोशनल कनेक्ट है।
कि मेहरबानी करके इन माताओं बहनों का जो आशीर्वाद है, इसको राजनीति के तराजू से मत तोलिए।
जी।
ये एक भावात्मक विषय है और मैं मानता हूं कि मेरे देश का कल्याण करने के लिए मेरी मातृशक्ति को एम्पावर करना चाहिए, स्त्री शक्ति को एम्पावर करना चाहिए, नारी शक्ति को बढ़ावा देना चाहिए। तो मैं एक बड़ी श्रद्धा से, एक पूजा भाव से काम कर रहा हूं। कृपा करके इसको राजनीति के तराजू से मत तोलिए। और मैं चाहता हूं मैं वैसा ही पूरे भक्ति भाव से इस देश की माताओं की सेवा करूं, इस देनों की बहनों की सेवा करूं, इस देश की बेटियों की सेवा करूं।
यूथ वोटर को, जो फर्स्ट टाइम वोटर है, उसको आपका मैसेज क्या होगा प्रधानमंत्री मोदी?
मेरा उनके लिए कोई मैसेज नहीं है।
जी।
मुझे तो देश के युवा का मैसेज चाहिए। मैं देश के युवाओं की इच्छा आकांक्षा के अनुसार चलना चाहता हूँ।
फर्स्ट टाइम वोटर क्यों वोट करे नरेंद्र मोदी को, bjp को?
मैं फर्स्ट टाइम वोटर की इच्छा अनुसार देश बनाना चाहता हूँ। हमने अभी जो ट्वेंटी फोर्टी सेवन का विजन बनाया, करीब पैंतीस लाख नौजवानों से मैंने फीडबैक लिया है और मैं अभी सौ दिन का कार्यक्रम बनाया है।
जी।
मैं अभी सोच रहा हूं कि मैं एक सौ पच्चीस दिन का बनाऊं और मैं पच्चीस दिन जो है उसके लिए देश के युवाओं को पूछने वाला हूं, ये पच्चीस दिन के लिए उनके क्या सुझाव है, कौन से काम मैं पहले करूं। तो मैं इस प्रकार से देश के युवकों को उनकी आशा आकांक्षा के अनुसार देश चलाना चाहता हूं।
जेनजी जनरेशन आपसे पूछना चाहती है, आपका कोई बेस्ट फ्रेंड है नरेंद्र मोदी का कोई बेस्ट फ्रेंड है? B F F, best friend forever, मतलब आपका कोई खास दोस्त है जिसके साथ आप दिल की बात करते हैं?
मतलब क्या मतलब होता है? ऐसा है, मैं देश के एक सौ चालीस करोड़ देशवासियों से दिल की ही बात करता हूं जी। मैं तो जीता हूं दिल के संबंधों से।
जी
बहुत बहुत धन्यवाद भैया, नमस्कार जी।
धन्यवाद प्रधानमंत्री जी, आपने हमें समय दिया और आप सौ से ज्यादा रैली और रोड शो कर चुके हैं, इतनी ऊर्जा आप कहां से लेकर आते हैं?
नमस्कार जी, धन्यवाद जी।
धन्यवाद प्रधानमंत्री मोदी।